भाई और बहनों, आज आप सभी इस बात से प्रसन्न होंगे कि बरसों पुरानी एक मांग आज पूरी हुई है। पूरे आगरा जनपद से लेकर मथुरा तक पानी की गंभीर समस्या रही है। जो जमीन का पानी है वो ज्यादातर खारा है, जिसके कारण वो पीने के योग्य नहीं रहा है। जिस यमुना जी की धारा ने यहां जीवन की संभावनाएं बनाई, समय के साथ उसी जीवनदायिनी का जल इतना दूषित हो गया, वो पीने लायक नहीं रहा। यही कारण है कि अपर गंगा नहर से आगरा की प्यास बुझाने की योजना बनाई गई। आज करीब 3000 करोड़ रुपए की आगरा जल संपत्ति पूर्ति gangajal pariyojana का आप सभी के लिए समर्पित है। इससे इस पूरे क्षेत्र के लाखों परिवारों को पीने का स्वच्छ पानी मिलने वाला है। मैं आपको यह भी जानकारी देना चाहता हूं कि नमामि गंगे मिशन के तहत यमुना जी की सफाई भी हमारी प्राथमिकता है। भाइयों और बहनों, आगरा की पानी की समस्याओं दूर करने के साथ-साथ शहर के सीवेज सिस्टम को आधुनिक बनाने के लिए अनेक प्रोजेक्ट्स पर काम किया जा रहा है। और भाइयों बहनों, अब गंगा जल पीने का आपको सौभाग्य मिला है, लेकिन जब पीने का शुद्ध पानी मिलता है तो सिर्फ पानी मिलता ऐसा नहीं है, पानी की कठिनाई दूर होती है ऐसा नहीं है, उसका सबसे बड़ा प्रभाव आरोग्य पर होता है। खास करके गरीब जिंदगी जीने वालों के लिए ये सबसे ज्यादा लाभ करता होता है। एक प्रकार से आगरा में गंगा जल का पानी पीने को मिले, ये आगरा के उत्तम स्वास्थ्य की एक जड़ी बूटी के रूप में आपके यहां घर घर पहुंच रहा है। उसी प्रकार से पीने का शुद्ध जल आगरा आने वाले टूरिस्टों के लिए भी एक बहुत बड़ा आकर्षण का केंद्र बन सकता है, कारण बन सकता है। यात्री विदेशों से आने वाला जब वो देखेगा कि गंगा जल का शुद्ध पानी उसे पीने का मिल रहा है, तो आगरा में और समय बिताने का उसका मन कर जाएगा। और इसलिए ये सिर्फ एक इंजीनियरिंग वर्क के रूप में न देखा जाए कि इतने लंबे दूरी से किलोमीटरों से किलोमीटर पाइपलाइन डाल करके पीने का पानी लाया गया। एक प्रकार से पानी नहीं, ये आगरा के जीवन की अमृत धारा है जो आगरा के जीवन को एक नई शक्ति देने वाली है। भाइयों बहनों, पूरे देश में एक अमृत मिशन चल रहा है। उस अमृत मिशन के तहत शहर के पश्चिमी भाग में सीवेज नेटवर्क की परियोजना का शिलान्यास भी आज हुआ है। इसके तहत जो सीवर लाइन बिछाई जाएगी उससे करीब पचास हजार घर जुड़ेंगे। साथियों, आगरा देश के उन शहरों में है जहां स्मार्ट सुविधाएं विकसित हो रही है। इसी क्रम में आज आगरा के नए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का काम शुरू किया गया है। लगभग 300 करोड़ रुपयों की लागत से बनने वाले इस सेंटर से पूरे शहर की व्यवस्थाओं की मॉनिटरिंग होगी। पूरे शहर की निगरानी यहीं पर बैठकर 1200 से अधिक सीसीटीवी कैमरों से होगी।
शहर के चप्पे चप्पे में क्या चल रहा है, किसी को ट्रैफिक में परेशानी तो नहीं हो रही, कहीं कूड़े कचरे के ढेर तो पड़े नहीं है, जिसका सफाई का काम है वो समय पर आए हैं कि नहीं आए, ये सारी बातें ये सीसीटीवी कैमरा के माध्यम से चप्पे चप्पे का ख्याल एक जगह से रखा जाएगा। और भाइयों बहनों, आगरा के लिए सीसीटीवी कैमरा एक ऐसी सुविधा है जो सुरक्षा की गारंटी भी लाती है और विदेश के टूरिस्टों को, देश के टूरिस्टों को ये जब सुरक्षा का एहसास होता है, सीसीटीवी कैमरा की निगरानी को उसको पता चलता है, तो हमारा टूरिस्ट आश्वस्त हो जाता है और आगरा दुनिया भर के लोगों के टूरिस्टों के लिए एक आकर्षण का केंद्र है। और हम चाहते हैं कि आगरा के टूरिज्म पिछले सत्तर साल के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला हो जाए, ताकि आगरा की इकोनॉमी को एक नया बल मिले। ये पानी और ये सीसीटीवी कैमरा, ये सीवेज ट्रीटमेंट, ये स्मार्ट सिटी की पहल, ये टूरिज्म के लिए एक बहुत बड़ी सौगात है भाइयों। इतना ही नहीं, आगरा की कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए आज रेल सेतु का लोकार्पण और हेलीपोर्ट का शिलान्यास भी किया गया है। साथियों, आगरा जब स्मार्ट सिटी के रूप में प्रस्तावित हो जाएगा, स्वच्छ होगा, पीने का शुद्ध पानी की बात हो, सीसीटीवी कैमरा हो, यहां आने वाले पर्यटकों के लिए भी एक बहुत बड़ी प्रेरणा, ताकत, संतोष का माहौल बनाएगी। ताजमहल जैसी ऐतिहासिक धरोहरों की चमक भी और बढ़ जाएगी। इसका सीधा असर टूरिज्म इंडस्ट्री पर पड़ना भी तय है।